स्वागत है एक बार फिर से आप सबका हमारी Sarkari Naukari में। आज हम यहाँ पे Assistant Engineer की Vacancy के रिगार्डिंग recruitment के लिए हम यहाँ पे अपडेट लेकर के आए हैं, जो कि Madhya Pradesh Public Service Commission के द्वारा स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम के तहत इसको recruitment को जारी किया गया है। ये ऑफिशियल notification आ चुका है। अगर आपको एक चीज बताएं हम, तो यहाँ पे ये पोस्ट जो है 2021 के लिए आया था, यानी कि MPPSC SES 2021 के लिए आया था। बट, बट यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ फिर से इस पोस्ट को रीओपन किया गया है, यानी कि एप्लीकेशन पोर्टल को फिर से ओपन किया गया है और ये Assistant Engineer पोस्ट के लिए बी B.TECH की क्राइटेरिया रखी गई है। हम बात करेंगे हर एक चीज के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको बोल बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया कीजिएगा। साथ ही साथ आप जेनिक लर्निंग ऐप को इंस्टॉल कर लें, जिससे कि आपको डिफरेंट टाइप के टेक्निकल कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन मिले, नॉन टेक्निकल के बारे में कोर्सेज मिले, कोर्सेज को आप एक्टिवेट कर पाए, वहां पे एक्सेस कर पाए वहां पे। साथ ही साथ आप अगर देखेंगे तो जनरल स्टडीज की अगर हम बात करें तो जनरल स्टडीज का ज्यादा वेटेज होता है। आप जनरल स्टडीज से रिलेटेड चीजों को भी वहां पे आप देख सकते हैं कि कौन सा कोर्स आपके लिए बेस्ट सूटेड है। साथ ही साथ आपके लिए अगर हम बात करें तो आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन उसके आधार पर और कौन-कौन से कोर्स हैं जो आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो सकता है। तो चलिए जानते हैं आज के इस MPPSC Assistant Engineers की Vacancy के बारे में, जहां पर recruitment notification पहले ही आ चुकी थी और अभी फिर से रीओपन किया गया है एप्लीकेशन पोर्टल को। ओके, ये देखें यहां पर मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से ये ऑफिशियल notification जारी किया गया है, ऑफिशियल notification जारी किया गया है और इसमें ऑलरेडी मेंशन है कि राज्य अभियांत्रिकी सेवा परीक्षा 2021 नवीन पदों के संयोजन, ध्यान रखेंगे पहले से ऑलरेडी इसमें कुछ सृजित पोस्ट थे, ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सुविधा पुनः प्रारंभ करने के लिए आयोजन। अब इसमें आगे जाने से पहले एक चीज और बताऊंगा कि प्रीवियस notification क्या था, उसको हमारे लिए जरूरी हो जाता है देखना। ओके, हमारे लिए प्रीवियस notification देखना जरूरी हो जाता है कि पूरे प्रीवियस notification में कितने सारे, कितने सारे पोस्ट थे और उसमें हम लोगों को क्या-क्या यहां पर और डिमांड किया जा रहा है। तो ध्यान रखिएगा गाइस, ये जो है इंपॉर्टेंट जो अगर हम बताएं आपको तो यहाँ पे ये सारे पोस्ट नवीन सृजित किए गए हैं, यानी कि नए पोस्ट ऐड किए गए हैं। इन पोस्ट के लिए अगर हम आपसे बात करें तो परीक्षा की तिथि 22 मार्च रखी गई है। ध्यान रखिएगा रविवार के दिन 22 मार्च को यहाँ पे एग्जाम डेट दिया गया है। साथ ही साथ आपका प्रवेश पत्र की अगर हम बात करें, एडमिट कार्ड आपको पोर्टल पे 17 मई को मिल जाएगा। एप्लीकेशन के डेट के लिए टोटल पोर्टल 9 दिनों के लिए ओपन होगा, 6 अप्रैल से लेकर के 15 अप्रैल तक। क्लियर। अब हम यहां से आपसे बात करें तो ध्यान देंगे, लोक निर्माण विभाग, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग, अगेन जल संसाधन विभाग, लोक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी, नगरीय विकास एवं आवास विभाग, लोक निर्माण विभाग, जल संसाधन विभाग, लोक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी, ये 8 टाइप के डिपार्टमेंट के एक्स्ट्रा पोस्ट ऐड किए गए हैं। और अगर हम एक्स्ट्रा पोस्ट में अगर बात करें तो सिविल के लिए 109 है, मैकेनिकल प्लस इलेक्ट्रिकल के यहाँ पे टोटल अगर हम पोस्ट के बारे में आपसे बात करें तो ध्यान रखिएगा अनरिजर्व पोस्टों के बारे में बात कर रहा हूं मैं। अगर टोटल पोस्ट की अगर मैं आपसे बात करूं तो यहां पे ध्यान देंगे तो 427 पोस्ट है आपका सिविल के लिए और 34 पोस्ट है मैकेनिकल प्लस इलेक्ट्रिकल के लिए। और अगर हम सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल की बात करें तो यहाँ पे पांच पोस्ट प्रोवाइड किए गए हैं नए रिक्रूटमेंट की notification के साथ, जिसके लिए आपका एप्लीकेशन पोर्टल 6 अप्रैल से लेकर के 15 अप्रैल तक का ओपन होने वाला है। ध्यान रखिएगा यहां पे अगर आप देखेंगे तो डिफरेंट टाइप से हर एक हर एक पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन मांगा गया है कि आपका बी और B.TECH होना चाहिए सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल में। साथ ही साथ पे स्केल के बारे में अगर हम आपसे बात करें तो पे स्केल जो है पंद्रह हजार छह सौ से लेकर के उनचालीस हजार एक सौ प्लस चौवन सौ का ग्रेड पे रहेगा। ये रहेगा आपके परमानेंट पोस्ट के लिए। और नॉन परमानेंट पोस्ट के लिए जो आपको सैलरी मिलेगी वो छप्पन हजार एक सौ से लेकर के सत्रह हजार सॉरी एक लाख सतहत्तर हजार पांच सौ का पे स्केल दिया जाएगा। ये सारे पोस्ट पे सेम चीज अप्लीकेबल होगी, चाहे आप Assistant Engineer सिविल के लिए हो, इलेक्ट्रिकल के लिए हो, मैकेनिकल के लिए हो, सब पे ये आपका अप्लीकेबल होगा। ध्यान रखें ये जो पोस्ट है आपका, इन पोस्ट पे आप जो अप्लाई करेंगे वेतनमान जो है सबके लिए सेम रखा जाएगा। नेक्स्ट जो आता है आपके पास इंपॉर्टेंट डेट्स के रिगार्डिंग, तो इंपॉर्टेंट डेट्स आपको ऑलरेडी मैं बता रखा हूं कि 6 अप्रैल से स्टार्ट होगा और 15 अप्रैल इसकी लास्ट डेट होगी। साथ ही साथ यहां पे एप्लीकेशन के बाद मेन क्राइटेरिया आता है एग्जाम का, तो एग्जाम को दोपहर 12 बजे से लेकर के 3 बजे तक का जबलपुर, ग्वालियर, भोपाल और इंदौर चार सेंटर पे इसके एग्जाम आयोजित किए जाएंगे। साथ ही साथ यहां पर आपको कौन से सिटी में आपका एग्जाम पड़ने वाला है या एग्जामिनेशन सेंटर कौन से सिटी में गया है, prior to ten days examination से 10 दिन पहले आपको यहां पे एसएमएस और ईमेल के माध्यम से बता दिया जाएगा। साथ ही साथ ऑनलाइन, ऑनलाइन पोर्टल जो है W W dot M P online dot G O V dot in और साथ ही साथ M P P S C dot M P dot G O V dot in पर आपको यहां पर इंटीमेट कर दिया जाएगा, अपडेट कर दिया जाएगा। आप वहां पे टाइम, टाइम के साथ साथ एडमिट कार्ड की डेट, सारी चीजों को वहां देख सकते हैं। क्लियर? विज्ञापन की शेष शर्तें जो हैं, कंडीशंस जो है, अप्लाई करने का जो तरीका है, सेम टू सेम जो प्रायर notification आया था उसके आधार पर ही रहेंगी। और ये है आपका आज का ये MPPSC के रीओपनिंग का, एप्लीकेशन पोर्टल के रीओपनिंग का अगर हम बात करें स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस के एग्जाम का notification. तो गाइस अब यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह आती है कि अगर आप लोगों में से जिन लोगों ने अप्लाई कर लिया है वो अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखे हुए हैं, जिन लोगों को मौका नहीं मिल पाया था या किसी कारण से, चाहे कोई भी कारण हो, कैसी भी सर्कमस्टांसेस रही हो, उसकी वजह से अगर आप अप्लाई नहीं कर पाए थे तो फटाफट जाइए पोर्टल पे विजिट कीजिएगा। 6 तारीख से आपका ये पोर्टल ओपन होने वाला है और सारे डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठा करके रखें। डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा करके रखने से हमें आसानी होती है फॉर्म फिल करने में, और फॉर्म फिल करने के बाद डायरेक्ट आप प्रिपरेशन में लग जाइए।
अभी भी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिएगा। जिन लोगों ने प्रिपरेशन अभी तक ब्लॉक कर दिया था कि अभी एग्जाम डेट नहीं आया है, तो ब्लॉक करने के बाद उसको प्लीज ऐसा बिल्कुल भी ना करें। एग्जाम तो होना ही है, notification आया है, लेकिन डेडिकेटेड होकर के अगर आप प्रिपरेशन करेंगे तो बेहतर ही आपको सक्सेस मिलेगी। तो गाइस ध्यान रखें, इस पोस्ट को बिल्कुल भी हाथ से जाने नहीं देना है। अप्रॉक्स आपके पास अगर न्यू ओपनिंग की बात करूं तो 400 से ज्यादा पोस्ट है, 500 प्लस पोस्ट आप कह सकते हो कि 500 पोस्ट यहां है। ओल्ड वैकेंसीज की बात करें तो वहां भी आपको डिफरेंट टाइप के पोस्ट देखने को मिलता है। तो चलिए बहुत ही जल्द ऐसे एक नए अपडेट के साथ हम होंगे आपके रूबरू होंगे आपके रूबरू। और जाने से पहले जेनिक लर्निंग ऐप के बारे में बताना चाहूंगा कि आप एक बार जरूर डाउनलोड कीजिए, विजिट कीजिए वहां पोर्टल पे और देखिए कि कौन सा कोर्स आपके लिए बेस्ट सूटेड है। ओके गाइस, मिलते हैं बहुत ही जल्द, बने रहिए हमारी नौकरी के साथ। धन्यवाद।